हलो स्टूदेंस वेल्कम टू होमवखेल बायार जी सीबी एसी ने विल्कुल लास्ट मॉमेंट पर कुछ प्राक्टिस क्वेस्चन्स रिलीज किये हैं अपने ओफिशल वेबसाइट पर यह प्राक्टिस क्वेस्चन्स या सेंपल पेपर कुछ पर्टिकुलर सब्जेक्स के लिए ही किये गए हैं और ऐसा माना जा रहा है कि यह बहुत इंपोर्टेंट है और जो आपका फाइनल पेपर होगा वो कहीं न कहीं इसका रेप्लिकेटिव हो सकता है इसलिए इन्हें करना बहुत ही ज़रूरी है जितने भी कोचिंग इंस्टिट्उट्स हैं या ट्यूशन्स वाले हैं वो सभी अपने बच्चों को इसका लाइफ सेशन करा के इसकी प्राक्टिस करा रहे हैं तो हमने सोचा क्यों न हम भी इसे अपने चैनल पर डिसकस करें तो यहां पर क्लास 10 का इंग्लिश प्राक्टिस क्वेशन हम एक्स्प्लेइन कर रहे हैं बिल्कुल इजी लैंगूइज में इसको आप देख लिजे कि यह क्वेशन पेपर आपको कहां पर मिलेगा बहुत से बच्चों को यह परिशानी आ रही है हमें भी यह परिशानी आई थी हम भी इसे ढून रहे थे कि कहां पर मिलेगा तो आपको गूगल में जाके सर्च करना है cbscacademic.nick cbsc की official website पर आप ल दिया गया है इस टैब में आपकी यह दोनों खुल जाएंगे यहां से हम पेपर खोल लेंगे और पेपर को खोलने के बाद पूरा स्क्रॉल करके आप नीचे जाएंगे जब बिल्कुल लास्ट में आपको इसकी आंसर की भी मिल जाएगी और explanation आपको चाहिए तो आप यहा दिस्कर्सिव पैसेज है सेकिन हमारा केस बेस्ट पैसेज होगा तो फर्स पैसेज को मैं बहुत ही जल्दी से या पर समझाने वाली हूँ ताकि आप लोगों का ज्यादा टाइम वेस्ट ना हो बहुत से लोगों के ना ना कहने के बावजूद भी टेक्स्ट बुक्स मर चुकी है यानी खत्म हो चुकी है लेकिन वो यह नहीं जानती है कि वो मर चुकी है और वो अभी भी ऐसे चल रही है जैसे कि अभी भी जिन्दा है I even have one मेरे पास भी एक है एक फिजिक्स की टेक्स्ट बुक on my bookshelf that was printed in 1891. It has some line drawings in no color और मेरे पास जो बुक है उसमें कुछ line line से drawing बने वे कोई color नहीं है Today textbooks have lots of colorful images and engaging questions sprinkled about them जबकि आजकल की जो किताबे होती हैं उन्में बहुत सी colorful images होती हैं आप बहुत से engaging questions होती हैं जिनको करने से आप involved हो कर उनको करते हैं और enjoy करते हैं They also have tons of advice for teachers on how to use them effectively उसमें teachers को भी बहुत सी advice दी जाती है कि किस तरीके से वो बच्चों को effectively पढ़ा सकती हैं Second paragraph The word textbook originated in the 1720s almost 300 years ago. It had a good run and is ready to retire वो केरे 1720s में textbook originate हुई थी 300 साल अब हो चुके हैं और यह बहुत बढ़िया चली लेकिन अब यह retire होने वाली है Those who argue that you cannot learn well without a textbook ignore the centuries prior to 1720 when lots of people learned and learned well with no textbooks anywhere बहुत से लोग जो यह argument देते हैं कि बिना किताब के पढ़ाई नहीं हो सकती वो शायद 1720 से पहले की century को भूल गए हैं जब लोग बिना किताबों के पढ़ते थे और बहुत अच्छा पढ़ते थे You can learn without textbooks, that is certain But why should we bother to change something that has worked for 300 years? वो कहरें कि यह तो पक्का है कि किताबों के बिना पढ़ सकते हो लेकिन जो चीज 300 सालों से इतना अच्छा काम कर रही हम उसे क्यों बदले? क्यों परवा करें उसे बदलनेगी? चलने तो ऐसी Many deliver the verdict in a single word technology That's way too simplistic बहुत से लोग इसके लिए सिधा एक ही जवाब देते हैं कि technology में change आगया है तो हमें भी change होना चाहिए Third paragraph We have seen film loops, overhead projectors, motion picture projectors, machine scoring of tests and a mirriad of other technological innovations in classrooms But the textbook remains वो कहरें हम इतनी सारे अपने सिर पर projector लगे हुए देखते हैं motion pictures हैं और हमारे test किया machine से checking हो रही है इतनी सारी technological innovations हो रही है mirriad का मतलब होते है बहुत सारा पुरा जाल जैसे तो technology इतनी ज़्यादा diverse हो चुकी है लेकिन फिर भी किताबे हैं No, technology alone will not end the reign of the textbook It takes something more and that became available in the 1940s The programmable electronic computer वो कहरें खाली technology किताबों के राज को खदम नहीं कर सकती इसके लिए और किसी और चीज की भी जरूरत है और वो हमें कब available हुई? 1940s में जब programmable electronic computer आए और आज 70 साल बाद वीवी किताबे विजिबल है The computer was not sufficient by itself अब कहरें कि computer आगया 40s में लेकिन उसके बाद भी किताबे हैं कि computer भी अकेला उसके लिए काफी नहीं था 4th paragraph The next big change began with ARPANET in the 60s This foundation led to the internet and its growth has been phenomenal But a widespread communication medium alone is not sufficient to dislocate textbooks either अब वो कहरें कि 1960s में जब internet की शुरुआत हुई वो बड़ी धमाकेदार थी लेकिन उसका इतना जो ज़्यादा फैला हुआ communication था वो भी अकेला काफी नहीं था किताबों को हटाने के लिए inexpensive computers, easy to use interface GUIs जिसको हम बोलते हैं and ready access to the internet all contribute कि internet के अलावा सस्ते computer और GUI user friendly जो interface होता है उन सब पे जो हमारी access हुई है उन सब ने मिल जूलकर सही ओग दिया है 5th paragraph fine, same any but the textbook publishers are putting their books online they are creating e-textbooks so textbooks live लेकिन जो textbook वाले हैं उन्होंने तो e-books निकाल दी हैं तो इसका मदलब e-books, textbooks भी अब live हो गई हैं 6th paragraph this argument misses the essential difference between education technology in the earlier times and educational technology in the present other than mere cost लेकिन ये वाले जो argument है कि किताबे भी तो अब आगई है नेट पे e-books आगई है, किताबे live हो गई है इस वाले argument में क्या चीज़ लाकिंग है वो ये भूल गए है कि पहले की technology और आज की technology में बहुत जादा फर्क है रेट के cost के अलावा और भी बहुत से फर्क है computer software can be interactive previous education technology was like textbooks rather passive active learning is far superior to passive learning so much so that it is not a step, not a leap but a rocket propelled launch past old-fashioned learning वो कहरें कि आज की computer software इतने interactive है बच्चे इतना enjoy करके सीखते हैं, उनसे बातचीत कर रहे हैं पहले की जो technology थी, वो बहुत ही textbook के जैसी थी, किताबों के जैसी ही passive आप उसमें involved होकर नहीं सीख रहें आजकल हमें model बना कर चीजों को उसी time experience करा के सिखाया जाता है जिसको कहा जाता है active learning तो वो कह रहे है active learning जो है वो passive learning से बहुत गुना बहतर है इसी लिए ये एक सिरफ बहुत बड़ा कदम नहीं है बहुत बड़ी छलांग भी नहीं है ये तो ऐसा लगता है एक rocket जैसे एक बार भी निकल गया जैसे rocket की वाली गती से उन्होंने लांच कर दिया 7th paragraph It is a mental engagement with something that determines whether you learn and how well The really big change will come when students can jump into online situations that are more like real life and are able to use a variety of devices to reach the web and become part of the learning community Writer जहाँ पर कह रहे है कि कोई भी इनसान जो सीख रहा है वो खाली किताब पढ़ता है तो पता नहीं उसका ध्यान कहां होता है कहां नहीं लेकिन जब वो interactive तरीके से सीखता है तो वो जो mentally पूरी तरीके से उसमें engage होता है पूरी तरीके से गुसा हुआ होता है तब पता लगता है कि वो सीखेगा या नहीं सीखेगा और कैसा सीखेग और असली change तो तब आएगा जब बच्चे इन online situations में बिल्कुल real life की तरह से घुस जाएंगे उसको enjoy कर पाएंगे और उनके पास इतनी variety के devices होंगे कि वो web का एक हिस्सा बन जाएं जो learning community मौजूद है उसका एक हिस्सा बन जाएं they will be guided by a combination of human mentors and machines अब net पे हम YouTube पे भी देख रहे हैं जैसे हम पढ़ा रहे हैं आपको तो इस तरहीं के से महाँ पर human mentors में होते हैं और machines की भी मदद बहुत जादा मिलती है furthermore diagnostic analysis of their work will tell mentors when students are ready for certain learning and more importantly when they are not और जब उनके काम का diagnostic analysis किया जाता है तब उनके mentors या teachers को ये पता लगता है कि बच्चे कब पढ़ने के लिए तयार है और कब वे तयार नहीं है 8th passage text books do not tap into our brains to realize their learning potential hence today the textbook is a zombie it is just waiting for that wooden stake or silver bullet to put it to a well-deserved rest वो कह रहे हैं कि textbook जो हैं वो सीधे हमारे दिमाग पर असर नहीं करती इसलिए हम क्या सकते हैं कि textbooks zombie हैं यानि कि वो पुराने जमानी की बात हो गई है यहाँ पर आपको source दिया गया है कि यह passage कहां से लिया गया है textbooks are zombies एक journal से लिया गया है CBSC अब की बार इसी तरीके के journals पर ही focus कर रही है magazine से newspaper से article ले रही है किसी book से या sample paper से नहीं लिया जा रहा है अब इसके basis पर हमारे MCQs देखते हैं in the passage the author talks about a well-deserved rest for the textbooks which of these describe the author's attitude towards textbooks author ने कहा कि उनको एक rest की जरुत है तो इन में से कौन सा attitude है textbooks के प्रती author का he criticizes the value added by textbooks in society उसको criticize नहीं कर रहे हैं वो he recommends that textbooks are the sole medium for effective learning नहीं वो तो उल्टा यह कह रहें कि अब textbooks खाली textbook से बढ़ा ही नहीं होती he thinks that textbooks are far more superior than other medium of knowledge क्या textbooks को बाकी medium से अच्छा बता रहे हैं he is concerned about the continued of textbooks as a primary source of learning वो बहुत concerned है क्या textbooks आगे भी इसी तरीके से एक primary source रहेगा learning का कि अभी तक हम 300 सालों से सिरफ textbooks पर ही based थे उन्हीं पर ही dependent थे क्या आगे भी ऐसा रहेगा he is concerned about that answer की जो भी देखना चाता है तो pdf के last में दी गई है pdf का link में description में भी देदूंगे आप जा कर सीधे cbsc के official website से इसे download कर सकते हैं मैंने भी वहीं से किया है second question based on the passage the following developments took place in the education field passage में हम भी बताया गया है कि किस तरीके से education field में अलग-अलग समय पर developments हुई the process of learning took place without the use of textbook textbook computers and digital books reduce the dependency on physical books अब जिसतर जब computer की invention हुई तो physical books पर dependency कम हो गी the creation of adaptive and interactive learning tools contributed to the way learning took place जो हमारे नए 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 टूल साए इनकी वजे से हमारी जो learning है वो और जादा interactive हो गी the introduction and circulation of textbooks turned them into a commonly used medium of learning जब textbooks को introduced किया गया तो वो एक commonly used medium थी अब यहां पर आपको बताना है which of these arranges the developments in order of their occurrence यह चारो developments हुई है पिछले सालों में उनमें से कौन सी सबसे पहले हुई फिर उसके बाद फिर उसके बाद यह हमें बताना है तो सबसे पहले हमारी कौन सी हुई थी the process of learning took place without the use of textbook book तो सबसे पहला तो हमारा first आना चाहिए सीधा C और D को तो यहां पर छोड़ दो the introduction and circulation of textbooks turned them into a commonly used medium of learning पहले books नहीं थी फिर books आई तो वो main source बन गही तो first के बाद fourth यह B वाला लग रहा है इसका इसके पास second the invention of computers and digital books reduce the dependency on physical books यह भी ठीक है उसके बाद है creation of adaptive and interactive learning tools तो आपका इसका सही जवाब हो गया B third question select the option that can weaken the author's case for a complete shift to computer learning in paragraph 6th paragraph 6th में देखिए author नहीं यहां पर कहा कि हम पूरी तरीके से books को छोड़ कर computer learning पर shift कर सकते हैं लेकिन नीचे दिये गए arguments में से कौन सा author के statement को counter कर सकता है e-textbooks में जो sharp increase हुई है यह हम technology पे जो हमारी dependency बढ़ गई है उसकी वज़े से scholarly articles comparing the effectiveness of online learning with that of textbook हमारी जो export लोग हैं वो यह कह रहे हैं कि online learning जो है वो offline learning के आगे कुछ भी नहीं है इतनी effective नहीं है last कहता है the development of e-textbook with activities that require active participation from readers अब यह e-textbook आती जा रही है और उनके वो खली boarding ऐसे passive नहीं उसमें साथ में वो active participation दे रहे हैं readers का तो यह वाला जो case है यह author के argument को counter कर रहा है तो इसका सही जवाब आपका होगा D 4th question which of these best conveys the meaning of diagnostic analysis as used in paragraph 6th paragraph 6th में कहा गया था कि diagnostic analysis से यह पता लगता है कि students कितना सीख रहे हैं या कब सीख रहे हैं और कब वो सीखना नहीं चाहते हैं a depiction of learners interest learner के interest को बताना नहीं diagnosis और analysis दोनों words से आपको doctor क्या करता है diagnosis करता है हमारा जाच पड़ताल करता है तो इस word का अगर आपको meaning नहीं भी पता है तो आप इस तरीके से पता लगा सकते हैं कि जाच पड़ताल करके और फिर उसको analyze करते हैं बच्चे के marks के basis पर या उसकी attendance की basis पर analyze किया जा रहा है कि वो कब interested है कब नहीं है तो इसके basis पर हम इसका meaning डूढ़ेंगे a display of learners achievements, no, an evaluation of the learners capabilities, उसकी capabilities को evaluate करना, an appreciation of the learners initiative, learner के जो सीखने वाला है उसने कहा कहा initiative लिया, उसको appreciate करना, उसकी तारीफ करना तो इसका हमारे सही जवाब होगा, an evaluation of the learners capabilities, 5th question, which of these sentences correctly uses the phrase rocket propelled as used in paragraph 6th, 6th में मैंने बताया था, rocket propelled था, मतला पर, rocket जैसी गती से बहुत तेज गती से, scene is lucky to have a friend who talks to him in a rocket propelled way, scene बहुत लगी है कि उसके पास एक ऐसा friend है जो उससे ऐसे rocket propelled way में बात करता है, इतनी तेज गती से, अनिका screamed out of fear and ran out of her house in a rocket propelled way, अनिका घर से चिलाती हुई निकली डर की वजे से और घर से बहार भाग गई इतनी rocket जैसी तेज गती से, regular practice and a good coach gave the batsman a rocket propelled rise in his career, अच्छी practice और अच्छे coach की मदद से batsman ने अपनी करियर में rocket जैसी ती वर गती से बड़त हासिल की, the TV was buzzing with the news of severe damage caused by a rocket propelled explosion, TV में कुछ news आ रही थी कि इस तरीके से कोई explosion वहाँ पर हुआ है बहुत ही तेज गती से, तो हमारे पेसेज में वो क्या बता रहे थे, कि rocket propelled मतला इतनी तेज गती से बच्चे उननती करेंगे आगे बढ़ेंगे, तो यह हमारा इसका सही जवाब है C, regular practice and a good coach gave the batsman a rocket propelled rise in his career. Sixth question, select the option that best describes the passage, पेसेज पढ़के आपको क्या पता लग रहे हैं, नीचे दी गई इन 4 statements में से conscious statement सही है, Harry Keller's piece gives an account of the origin of textbooks, नहीं, वो सिरफ textbooks के origin की बात नहीं कर रहे हैं, Harry Keller's essay provides a boost to the field of education technology, यह जो essay था या passage था ऊपर, यह क्या बता रहे हैं कि education technology के field में कितनी तेजी आई है, Harry Keller's commentary on the popularity of computers is a must read, क्या वो उसमें सिरफ computers की popularity की बात करें नहीं, तो A भी हमारा नहीं है, C भी नहीं है, B को अभी हम रख रहे हैं option में, D कह रहा है Harry Keller's observations on the changes in learning patterns are brilliant, वो कह रहा है उन्होंने learning pattern में जो जो बदलाव आया है, उस पर जो study की है, observation की है, वो बहुत ही शांदार है, तो ऐसा नहीं है, क्योंकि उन्होंने जो observe किया, उससे सब लोग agree नहीं कर रहे, आप लोग को D के साथ confused नहीं होना है यहाँ पर, हम यहाँ पर एक general वाला जो है, कि educational technology में किस तरीके से boost आया है, उसके बारे में बात कर रहे हैं, तो इसका सही जवाब होगा आपका B, 7th question, select the option from the passage that does not qualify as a fact, नीचे 4 statement में से कौन से को आप fact नहीं कह सकते, आपको याद है मैंने fact और opinion की दो वीडियो जा लिए हुए, कि fact क्या होता है, opinion क्या होता है, fact होता है, जो कि, जिसके पीछे evidences हैं, proof है, और opinion होता है, जो आपकी राय होती है, opinion अलग अलग हो सकते हैं, बट fact हमेशा same रहते हैं, हर किसी के लिए, तो इन में से देखना है कि कौन सा fact नहीं कहला सकता, चारो की चारो इसी passage में से line ने दी गई है, तोड़े, textbooks have lots of colorful images and engaging questions sprinkled about, ये एक fact है, क्योंकि वो बता रहे हैं कि आज की किताबों में colorful images and engaging questions होते हैं, so this is a fact, the word textbook originated in the 1720s, almost 300 years ago, ये तो clearly बहुत बड़ा fact है, date वगएरा के हिसाब से ये बता रहे हैं कि कब वो originate हुआ था, तो ये fact है, but here we are 70 years later with plenty of textbooks visible, लेकिन आज 70 साल के बाद हमारे पास बहुत सारी किताबे हैं, कि ये भी fact है, the really big change will come when students can jump into online situations that are more like real life, लेखिए, अब ये कह रहे हैं कि एक बड़ा बदलाव आएगा जब वो real life situation की तरहा उसको enjoy करेंगे, तो ये opinion है, क्योंकि इसमें fact वाली कोई बात नहीं है, कोई evidence नहीं दिया जा रहा है किसी भी तरीके, का ना ही कोई proof है हमारे पास, ना कोई data है, तो डी आपका जो है ये एक opinion है, या फिर जैसा की passage में पूछा गया है, तो हैरी केलर के हिसाब से water cycle पढ़ाने का सबसे अच्छा तरीका क्या होना चाहिए, उसका model बना डाले एक छोटा सा, listening to a teacher explain it in detail, एक teacher को ध्यान से सुनों जो explain कर रहे हैं, reading about it through colorful textbook, colorful textbook से पढ़ो, textbook से पढ़ने को वो खही नहीं रहे हैं, तो सीथ तो हटा दिया आपने, और teacher से खाली सुनना, उसे भी वो एक passive learning कहरे हैं, वो active learning चाहते हैं, watching an informative video about it on the internet, इंटरनेट में informative video देखना वो एक तरीके से active learning है, लेकिन उससे बैटर हमारा ये है, ये वाला creating a miniature model of it, क्योंकि जब आप खुद बनाएंगे, तो आप उसको बहुत बहतर तरीके से सीखेंगे, 9th question, Based on the text given, we can say that the author is documenting the history of learning tools, क्या वो learning tools की history के बारे में बात कर रहे हैं, suggesting ways to limit the use of technology, technology के use को limit करने के बात कर रहे हैं, नहीं, he is proposing an argument and making a case for it, वो एक argument पेश कर रही है, और उसी के हिसाब से एक case study हमें बना कर दिखा रहे हैं, highlighting the cause of a problem and its effect, किसी problem के cause को, उसके कारण को highlight कर रहे हैं, और उसके effects बता रहे हैं, तो problem तो यहाँ पर कोई है ही नहीं, और learning tools की history भी वो नहीं बता रहे थे, और technology को कम करने की बात भी वो नहीं कर रहे हैं, तो इसलिए क्या है C, वो एक argument को पेश कर रहे हैं, और उसके लिए case study बना कर हमें समझाने की कोशिश कर रहे हैं, कि किताबों का अंतव हो चुका है, और सीधा आप active learning कीजिए, 10th question, In other words, we can say that the author has seen film loops, जो उपर statement दी गई है, उसी को दूसरे शब्दों में लिखना है, तो यहाँ पर आप से पूछा जा रहा है कि जो मिराइड आफ कहा गया था, उसकी जगह पे आप क्या use कर सकते हैं, मतलब उसका synonym क्या होगा, Various, definite, distinct, complex, Various, उसका मतलब होता है कि इतने सारे जो options आपके पास available है, चल यह आपका second question आगया है, case-based paragraph, इसका bar graph वगएरा देखकर घबराईएगा नहीं, passage में ने पढ़ा है, बहुत ही असान है, और बिलकुल पहले वाले passage से भी असान है, तो खाली यह इस तरीके के graphs को देखकर घबरा मच जाना, the Nobel Prize in an international award administered by the Nobel Foundation and is based on the fortune of Alfred Nobel, a Swedish inventor and entrepreneur, आप लोग को मालू होगा कि Nobel Prize, Alfred Nobel के नाम पर दिये जाते हैं और यह एक international award है, the Nobel Prize is awarded for the best contribution in the fields of physics, chemistry, medicine, literature and to the person who has contributed by and large to bring peace on earth, इन इन fields के लिए Nobel Prize दिये जाते हैं, In 1968, Sweden Central Bank established the Sweridge's Riksbank Prize in economic science in memory of Alfred Nobel, 2nd paragraph, A look into the history of the recipients of the award reveals that only 57 women have received the award compared to 873 male recipients, 833 लोग के बीछे अभी तक सिरफ 57 लडीज को ही Nobel Prize मिला है, There are various historical reasons for why this is the case, but the trend appears to be improving, कुछ historical reasons हैं कि ऐसा क्यों हुआ है, लेकिन अब ऐसा लग रहा है अब वले trend को देख कर, कि यह अब धीरे धीरे सुधर रहा है, यहाँ पर आपको बताया जा रहा है, ग्राफ को देख लीजा, नंबर अफ विमेन नॉबल लॉरेट्स by decade, 1910 में थ्री विमेन को मिला था, 11 से 20 के बीश में सिरफ एक, फिर दो, फिर तीन, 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 चार, साथ, ग्यारा, तेरा, और 2020 जो है, अभी इसका पूरा डेटा आया नहीं है, तो अभी तक इसमें चार है, Gaurant Hansen, the Permanent Secretary of the Royal Swedish Academy of Sciences said, वाल मोर विमेन आर बीश रेकेगनाईज नाओ, कमपेर विद प्रीविश डेकेज, अज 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 पिछले दशकों से, अगर हम कमपेर करते हैं, हम यह देखते हैं कि आज जादा से, जादा ओरतों को रेकेगनाईज किया जा रहा है, लेकिन हम जादा ओरतों को कैसे दे, केवल 10% ही प्रोफेसर हैं, जो की नाच्रल साइंस में हैं, जो फीमेल हैं, अगर हम वेस्टन यॉरोप को देख रहे हैं, वेस्टन यॉरोप या नॉर्थ अमेरिका को, और अगर आप इस्टेशिया के तरफ जाओ तो वो 10% से भी कम है, All over the world, the number of men working in STEM fields is much higher than the number of women. Fourth paragraph, Hanson emphasized that they have made sure to identify the problem and also learn about subconscious bias in the prize awarding committees and academics. Hanson ने इस बात पर जोर किया कि इस problem को identify किया जा रहा है और वो इस पर ध्यान दे रहे हैं, कि subconscious biasness जो आई है prize awarding committees और academics में, उस पर और अधिक ध्यान दिया जाए, उस पर study किया जाए, We have had lectures by sociologists, we have had group discussions, we have put quite a lot of effort into it, he said. अब वो इसके लिए क्या कर रहे हैं, कि ये gap कम हो सके, उन्होंने sociologist से के lectures रखे हैं, group discussions किया हैं, और भी बहुत से efforts वो इसमें डाल रहे हैं. Fifth paragraph, In the end, we will give the prize to those who are found the most worthy, those who have made the most important contributions, he added, लेकिन वो कह रहे हैं कि हम prize उनको देंगे, जो उसके पूरी तरीके से काबिल हैं, लायक हैं, जो उन्होंने बहुत अच्छा आपना contribution दिया है. तो ये आपका यहां पर source भी दिया हुआ है, कहां से लिया हुआ है, 261 words का बहुत ही छोटा सा paragraph तो, बहुत ही simple language थी, और simple questions है, चलिए, इसमें आपको 6 questions करने हैं, 8 में से, 11th question, According to the passage, the gender disparity among Nobel Prize recipients is due to dash factors, ये जो gender disparity किस वज़े से इतनी जादा है, historical, क्या इसका, history से तो इसका कोई मतलब नहीं है, economical, sociological और psychological, पैसेज में हमें बिल्कुल क्लियरली दिया हुआ है कि there are historical reasons behind this, तो इसलिए historical होना चाहिए, sociological भी लग रहा है, पट historical के साथ जाएंगे, लेकिन जब मैंने answer की को देखा, तो वहां पर हमें economical दिया हुआ है, पता नहीं वो mistake है या कुछ और है, आपको check करना पड़ेगा अपने teacher से, 12th question, Based on the passage, what efforts are being made by the Royal Swedish Academy of Sciences to address the low representation of female scientists, female scientists की low representation को check करने के लिए, इन्होंने अभी तख क्या क्या किया है, the academy is consciously awarding female scientists, no, the academy is inviting sociologists to lecture about the gender gap, gender gap के बारे में sociologists को बुला रहे हैं वो, the academy is hosting group discussions to boost the intelligence of female scientists, female scientists की intelligence को बढ़ाने के लिए group discussion कर रहे हैं नहीं, उन्होंने sociologist को बुलाया है इस gender gap को दूर करने के लिए, ताकि वो lecture दें और लोगों में awareness बढ़ा सकें, कि females को भी सभी fields में आगे आना चाहिए, तो इसका हमारे सही जवाब होगा, B, only second one, question 13, according to the passage, Goran Hansen says that there are more female scientists in East Asia than in Europe, no, it's wrong, fewer male scientists than female scientists in Europe, ऐसा भी नहीं कहा, fewer male scientists being considered for recognition now, ऐसा नहीं है कि male scientists को अब वो कम कर रहे हैं, more female scientists being recognized for their work now, अब ज़्यादा female scientists को recognize किया जा रहा है, ऐसा उन्होंने कहा है, ताकि gender disparity कम हो सके, 14th question, which of these can be inferred from the graph showing the number of women Nobel laureates by decade, graph को देखकर हमें क्या पता लग रहा है, no woman received the Nobel Prize before the year 1910, 1910 से ही हमारा graph शुरू गया है, क्योंकि तभी से women को मिलना शुरू हुआ है, उससे पहले नहीं मिल रहा था, इसलिए उसके entry नहीं है graph पर, तो यह वाला हमारा correct है, more women have received the Nobel Prize since 1971 than men, यह wrong है, ऐसा नहीं है, विमन ने अभी तक जादा नहीं जीते हैं, at least one woman received the Nobel Prize every year since 1901, ऐसा हमें graph से कुछ clear नहीं हो पार है, क्या उन्होंने हर साल जीता है, क्योंकि वो decades के लिए है, since 1961, women Nobel laureates have been increasing steadily every decade, every decade 1961 के बाद से उनका graph बढ़ ही रहा है, यह भी सही है, तो इसमें हमें दो इन्होंने सही दिये हैं, answer key में भी, वैसे D जादा appropriate लग रहा है, लेकिन A भी हमारा wrong नहीं है, तो आप answer में D और A में से कोई भी लिख सकते हैं, जिस तरीके से answer key में भी दिया गया है, यह एक यहाँ पर हमारा visually impaired students के लिए दिया हुए, इसको भी आप पढ़ सकते हैं, according to Goran Hanson, the Royal Swedish Academy of Sciences, researches the cause of gender discrepancy in Nobel Prize nomination, हाँ वो gender discrepancy के कारणों का पता लगा रहे हैं, nominist, fewer men for prestigious awards, नो ऐसा नहीं है कि उनको कम को देंगे वो, awards, the Nobel Prize to the most famous contributors, ऐसा भी नहीं है, जो main deserving होते हैं वो उनको देते हैं, select individuals who are not prejudiced in any way, prejudiced नहीं है, ऐसा नहीं है, तो वो यहाँ पर क्या research कर रहे हैं, कि gender discrepancy के वज़ा क्या है, question 15, which of these pieces of information is not present in the passage, passage में कौन से information इसमें से नहीं दी गई है, number of Nobel Prizes given in the year 2009, 2009 में कितने Nobel Prize दिये गए हैं, यह अलग से हमें नहीं बताया गया है, तो इसको हम consider कर सकते हैं, second point कहा रहा है कि अभी तक कितने Nobel Prize दिये गए हैं, यह हमें बताया गया था, third point जो है कि Eastern countries के कितने male scientists को दिया गया है, यह percentage हमें नहीं बताई थी, और percentage of female scientists belonging to Western countries यह बताया था, तो A और C दो हो गए, लेकिन A को हम निगलिक्ट करेंगे क्योंकि C जादा appropriate है, 16th question, इसके लिए हमने इस तरीके के कप्री यह रॉंग है, ज्यादा तर जो शेर हैं वो जब भूखे होते हैं तो वो डियर को खाते हैं, हम इस तरीके ज्यादा तर इस sense में by and large यूज गयाता है, by and large का मतलब यह नहीं कि जुबढ़ा है, शी वस सो एक्साइटेट दाट शी स्क्रीम बाइन लाज ऑन दरोड, इसका सही जबाब आपका होगा C, यह भी आपका vocabulary based question है, question 17th, the Nobel Prize is an international award because it recognizes the achievements made in all subjects, by all genders, in all countries, by all institutions, सभी subjects में यह नहीं होता है, genders में होता है, लेकिन यह सभी countries में होता है, इसलिए इसको international कहा जा रहा है, international कौन सी जीज होती है, जिसमें सभी देश involved है, question 18th, identify the opinion from these statements about the information shared in the passage, नीचे दिये गाए sentences में से आपको opinion बताना है, कि इन में से यह जो statement है, कौन सा opinion है, जैसे हमने first passage में fact छाटा था, यहां पर हमें opinion छाटना है, Nobel Prize has been awarded to more men than women, यह एक fact है, opinion नहीं है, Alfred Nobel's wealth is used to award the Nobel Prize to the winners, the Nobel Prize was awarded for the best contribution in only four fields initially, initially यह चार fields में दिया जाता था, यह fact है, women in general are more inclined to working on world peace than on other subjects, यह भी fact है, जिसे हमने analyze किया है, observe कि ज़्यादा तर जो ओरते हैं, जो world peace वाले subjects पर ज़्यादा काम करती है, तो यह वाला जो है कि Alfred Nobel की wealth को Nobel Prize winner में बाटा जाता है, यह एक opinion है, चलिए writing section पर आ गए हम, दोनों passages करने के बाद, क्या passages आपको clear है, आपके लिए useful है या नहीं, कुछ comment करके बताईए, ताकि मुझे पता लगे कि मैं इतनी ज़्यादा explanation दे रही हूं, यह ठीक है या नहीं है, question 19, read the following dialogue between Kashika and Sam, the underlined parts of this dialogue may or may not have an error, question 19, read the following dialogue between Kashika and Sam, the underlined parts of this dialogue may or may not have an error, choose the option that best replaces the underlined parts, you may choose no error if no change is required in the underlined parts, दो underlined phrases है, आपको देखना इन में क्या गलती है, Kashika ने कहा, Sam, will we take a look at the rules of the poetry competition, conveyed by Ms. Natasha last Tuesday, तो आप सबको मालूमें, we के साथ हम shall use करते हैं, तो यहाँ पर आना चाहिए, shall we take a look at the rules of the poetry competition, poetry competition के rules पर क्या हम देखें एक बार, we have very little time to prepare, तो shall we आ रहा है हमारा बी में, yes, you are right, I completely forgot about it, we should not delay it any longer, हमें इसे और ज़्यादा डिले नहीं करना चाहिए, तो यहाँ पर हमारा no error है, और यहाँ पर shall we, तो आपका बी जो है, इसका सही जवाब है, question 20th, choose the option that completes the paragraph above correctly, my work requires me to spread awareness about the kinds of bullying prevalent in a student's life, did you know that one out of every five students, जब हम कहते हैं कि, इतने में से, हर पांच में से एक बच्चा, ऐसे कहने है, every बाला आएगा आपका, तो every का मतलब होगा, B और C में से choose करना है, did you know that one out of every five student, is bullied by another youth, dash students are scared of opening up to others, about instances of bullying, many या few में से क्या आएगा, few students are scared of opening up to others, many students are scared of opening, क्योंकि few नहीं, जादा तर बच्चे डरते हैं, opening up to others about instances of bullying, that may be happening to, और around them, जो उनके आस-पास हो रहा है, तो इसले इसका भी सही जवाब है, B, question 21, इन में से कौन से sentence में पता लग रहा है, कि जो action है, वो बिल्कुल अभी-भी ही खतम हूँ है, अगर आप लोगोंने ध्यान से पढ़ा होगा, तो आपको पता होगा, जब हम simple past और past perfect को use करते हैं, एक साथ तब हमें पता लगती हैं इचीजे, तो इसको देखते हैं, sentence के हिसाब से आप समझ सकते हैं, अगर tenses के नाम लेने से आपको समझ नहीं आ रहा है, तो, Kelly and I would study together each evening, हम पढ़ेंगे, future tense की बात है, Sarah has been playing in the rain since 2 o'clock, Sarah दो बजे से rain में खेल रही है, तो action खतम ही नहीं हुआ हैं, Jack has informed her that he would not be available, Jack ने उसको informed कर दिया है कि वो available नहीं होगा, उसने कर दिया है, वो action खतम हो चुपा है, लेकिन इसमें नेक्स को पढ़ोगा, the plane had left by the time Mandy reached the airport, plane उड़ चुका था जब तक Mandy airport पर पहुची, तो ये वाली चीज है, जो question में वो चाहा रहे हैं हमसे पूछना, कि plane उड़ चुका था, बस उसी time, जैसे वो airport पहुची, तो plane उड़ चुका था, तो ये चीज हमसे पूछी जा रही है, कि ये वाला phrase बताता है, that the subject has completed the action in the very recent past, नान देखो सारे, Kelly, Sarah, Jack, Mandy, ऐसे लग रहे हैं, अंग्रेजों के स्कूल का question आया हुए जैसे, इंडिया वालों के नाम ले लेते हैं कुछ सिंपल सिंपल से, Rohit, Sheila, Rajni, Easy लगता, चलो, 20 second question, यह आ गया एक और, Gina, Gina was asked to convert sentence A to reported speech, given below are three options that she came up with, sentence A दिया गया, Larissa, Larissa said, why don't you join me for dinner tonight, यह बड़ा important है, ध्यान से समझना, Larissa ने कहा, कि तुम आज रात के खाने में मुझे join क्यों नहीं करती, अब इसको क्या change करोगे, आप कैसे change करोगे, आपका interrogative वाला है, आपको ऐसे लग रहा होगा ना देखने में, तो इसलिए आपको लगेगा कि Lira asked, sorry, इसलिए आपको लगेगा, Larissa asked me to join her for dinner that night, Larissa suggested, Larissa asked and Larissa insisted, अब इन में से हम कौन सा कर सकते हैं, इसलिए आपको फर्स्ट वाला लेना है, Larissa suggested, अब यहाँ पर आप चाहिए, तो इसको connect कर सकते थे, वैसे हमारे interrogative में हम क्या use करते हैं, WH family वाला आता है, तो हम कोई भी connector बीच में use नहीं करते हैं, इसलिए Larissa suggested, I join her for dinner that night, इसको एक दो और अलग तरीके से ऐसे भी लिख सकते हूँ, देखो यह इसमें, तो इसका सही जवाब होगा, A only one is correct, क्योंकि उसने उसको suggest किया है, ना तो insist किया और asked me की बजाए, suggestion वाला जादा अच्छा लग रहा है, 23rd question, Given below is a statement made by politician Jason Bailey, I don't believe in giving second chances to these so-called allies who went behind my back, किसी की यह statement है, Imagine you are a newspaper reporter, while reporting this statement, तो आप इसको कैसे लिखेंगे, You will not change this to this, तो आप इसको पहले एक बर simple अपने शब्तों में बना लो कि आप इसको कैसे लिखोगे, Jason Bailey said that he did not believe in giving second chances to those so-called allies who went behind his back, तो इसको हमने किया है, कि इन में से आप किस-किस को change नहीं करोगे, my to his, वो तो हमने किया है, change went to gone, went to gone नहीं होगा, don't to didn't भी हमने किया है, और these को हमने those में भी किया है, तो इसका सही जवाब हो गया, आपका B, पड़े घुमा फिरा के पूछे हैं मैं इन्होंने सवाल, 24th question, choose the option that completes the sentence below correctly, she had already begun eating her dinner by the time I reached there, ये तो बड़ा simple है जैसे अभी ऊपर बताया था, simple past और past perfect वाला, कि वो खाना-खाना शुरू कर चुकी थी जब तक मैं वहाँ पहुची, चलिए next question आगे, कि लोग अपने जो domestic servants हैं, उनको कम तन्खवा दे रहे हैं, कम wages दे रहे हैं करनाटका में, तो उसके लिए awareness जगाते हुए आपको एक letter लिखना है, letter के MCQs यहाँ पर हैं, question 25th, which of these elements are most important for Sneha to include in the given letter, a formal tone, creative graphics and images, ये वाला नहीं होगा, तो जिस-जिस में second आ रहा है, उसको हटा दो, the sender's and receiver's address, a narrative of one's own experience, अपने experience को यहाँ पर नहीं share करना है, तो हमारा 1 और 3 होना चाहिए, तो only 1 and 3 हमारा आ रहा है C में, 26th question, which subject line should Sneha select for the given letter, subject choose करना है, the problem of unaffordable domestic services, unaffordable नहीं है, वह सस्ती है वो तो, the problem of illegally underpaid domestic workers, ये सही लग रहा है, the issues with poor domestic services in Karnataka, the issues with the regularity of payment to workers, वो वहाँ पर उपर हमें बताया गया है कि उनको underpayment हो रही है, कम पे कर रहे हैं, तो इसके लिए सही जवाब है, इसका B, the problem of illegally underpaid domestic workers, 27th question, which of these should Sneha include while describing the problem in the introduction of her letter, यानि कि opening lines पूछ रहे हैं कि क्या-क्या होनी चाहिए, A में देखते हैं, citizens should be made aware of the proper wages, domestic workers should demand more fair wages, the government should check the wages paid to workers and solve this issue, क्या ये opening line में हम लिख देंगे कि government को wages check करनी चाहिए, और इस issue को solve करना चाहिए, नहीं, इसलिए हम A को नहीं देखेंगे, B कह रहा है, different households have been paying these amounts to the workers, the workers are not able to make ends meet with such low wages, the minimum wages act lay down certain rise that should be made, ये सही लग रहा है, C कहता है, the history of wages for domestic workers is very interesting, minimum wages was said to help workers support basic amenities, certain issues like working hours and are not addressed by minimum wages, अब ये तो यहाँ पर minimum wages act की एक तरीके से उसने बात कर दी है, कि उसमें working hours बताई नहीं गए है, और उसकी history बहुत interesting है, ये हमारे topic के हिसाब से नहीं है, तो C नहीं होगा, और A को भी हमने short दिया था, D कहता है, minimum wages should be changed to improve living conditions for domestic workers, employers and workers should sign legal contracts before starting work, the workers should form a union and protest against the low wages, इसारी बाते letter के हिसाब से सही हैं, लेकिन ये सब की सब opening lines नहीं हो सकती, ये last में आएंगी या पीच में आएंगी, तो इसलिए इसका सही जवाब हमारा होगा B, ओपनिंग के लिए ये वाली lines ठीक है, 28th question, Sneha shares the below suggestion in her letter, select the option that helps her complete it appropriately, a simple way to address the issue is to dash the minimum wages that workers should be paid, एक इसका सबसे simple तरीका इस issue को address करने का ये है, कि two file charges for the minimum wages, to protest against the minimum wages, to change the act to spread awareness about, इन में से ये दो तो ठीक लग रहे हैं, next line से देखते हैं, clear होगा, information can change the residence stash in some cases, ये बहुँ सिंपल ये आपे पता लग रहा है mindset, कि उनका जो mindset है residents का, कि इनको कम पैसे दो, अगर हम उनने सही information दे और बताएं, कि इनका गुजारा नहीं हो रहा है, और ये हमारी duty है, कि हम उनको इतना तन्खवा दें, कि वो दो वक्त की रोटी खा सके, तो हो सकता है कि उनका mindset बदल जाए, और वे उन्हें पूरा पैसा दे, तो mindset के साथ हमारा आ रहा है, ये protest against, simple way to address the issue is to, protest against the minimum wages that workers should be paid, information can change the resident's mindset in some cases, तो भी इसका सही जवाब है, 29th question, how should Sneha conclude her letter, last line क्या लिखेगी, this is a renowned newspaper and I hope my letters get published, ये सही तरीका नहीं है, this is a very interesting topic and I hope the readers enjoyed reading it, उनकी enjoyment के लिए नहीं लिखा जाता है, this is a serious problem for domestic workers, and I hope it gets attention, ये एक serious problem है domestic workers के, और मैं आशा करती हूँ, उमीद करती हूँ कि इसे attention मिलेगी, minimum wages should be changed so that we don't exploit domestic workers, question 30, how can Sneha revise the below lines to convey her message clearly, select the option that replaces the line appropriately, ये line हमें दी गई है यहाँ पर, इस line को change करके नीजे 4 statement है, देखना है कौन सी सही है, there are workers who are not able to eat 2 meals in a day, because of how much they are paid by some of the families in a building, so they have to do more than one job and work almost 18 hours a day, पहला कहता है, अफोर्डिं अ मील is difficult for workers, as they are paid wages that make them work for about 18 hours per day, A, जो है कम wages को focus नहीं कर रहा, वो इस बात को ज़्यादा focus में ला रहा है कि उनको खाना-खाना मुश्किल हो रहा है, अब B, जो है, B क्या कह रहा है, कि उन्हें 18 गंटे काम करना पड़ रहा है, B में उनके मील वाली बात missing होगी, तो C कह रहा है, due to low payment from residents, workers have to do multiple jobs for up to 18 hours a day to afford two meals, C में तीनों बाते आगी, residents are paying low wages to workers who are spending 18 hours a day on work, so they can eat their meals, D तो बिल्कुली नहीं है, A और B में आदी अदूरी बाते आ रही थी, तो इसलिए इसका सही जवाब होगा, C. 5th part पर मौजगे हम, Half the class is making bets, G.N. and I laugh ourselves silly at the two boys behind us, C.N. and Jax, who have staked their entire holiday savings on their bet, From morning to night it is, You are going to pass? No, I am not. Yes, you are. No, I am not. Even G's pleading glances and my angry outburst can't calm them down, If you ask me, there are so many dummies that about a quarter of the class should be kept back, But teachers are the most unpredictable creatures on earth. I am not so worried about my girlfriends and myself. We'll make it. The only subject I am not sure about it is maths. Anyway, all we can do is wait. Until then, we keep telling each other not to lose heart. ये from the diary of Anne Frank से लिया गया है, जब Anne Frank ये वता रही है कि मेरी आदी से जादा class जो है, वो शर्त लगाती रहती है कि हम पास होंगे कि नहीं होंगे. और उसकी फ्रेंड, उसकी जो गर्ल्फ्रेंड है जी एन, एन की गर्ल्फ्रेंड जी एन, वो कह रहे हम, अब मेरे पीछे जो दो लड़के बैठते हैं, सी एन और जाक्स, उनकी silly बातों पर हम हसते हैं, उन्होंने अपनी पूरी की पूरी holiday की saving शर्त लगाने पर खत्म कर दी है, सुबा से लेकर रात तक वो यही करते रहते हैं, मैं पास होंगा, मैं नहीं होंगा, मैं होंगा, मैं होंगा, मैं नहीं होंगा. यह भीजना ही नहीं चाहिए, लेकिन टीचर बड़े unpredictable हैं, हम कुछ नहीं कह सकते हैं उनके बारे में. I am not so worried about, मैं अपने और अपनी girlfriend की बारे में मिरको कोई चिंता नहीं है, हम तो करी लेंगे, सिरफ एक maths में मुझे चिंता है, Anyway, all we can do is wait, हम सिरफ वेट कर सकते हैं और एक दूसरे को यह कह सकते हैं कि कोई बात नहीं, उमीद मतारो, हम पास हो जाएंगे. इसका question देखते हैं, How do Ann and her friend react to the boys behind them? उनके पीछे जो लड़के हैं, वो उनकी तरफ कैसे react करते हैं? They are irritated by them? Yes. They find them humorous भी हैं क्योंकि वो हस्ती हैं. They find them fascinating? नहीं. They are disgusted by them? No. They are disappointed? No. तो हमारा यहां पर आना चाहिए, irritated और humorous, यानि की 1 and 2. 32nd question. Select the option that shows the correct relationship between 1 and 2. C, N and Jax keep making bets about passing. Ann mentions that teachers are very unpredictable. So, उन्हों ने कहा कि हम पास होंगे कि नहीं होंगे और Ann ने कहा कि teachers बड़े unpredictable हैं. A कहता है, one further is the meaning of two. क्या? One जो है, two के meaning को clear कर रहा है? नहीं. B कह रहा है कि one is false, but two is true. जोनों के जोनों true हैं. Two is the reason for one. Two is the effect of one. Two उसका effect नहीं है. But two is the reason for one. क्योंकि वो शर्त लगा रहे थे, इसी बात की वज़े से Ann ने कहा कि teachers बड़े unpredictable हैं. तो इसका सही जवाब होगा C. 33rd question. The girls, Ann and G, and the two boys, C and Jax, are both confident about passing in maths? No. Making fun of the dummies in the class? No. Telling each other that they will be promoted? Yes. Spending money on a gamble about passing. Gambling पर पैसा कौन खच कर रहा था? सिरफ बॉइस कर रहे थे. इसलिए इसका सही जवाब है C. Half the class is making bets because they want to spend money, they want to disturb each other, they don't know if they will pass. They are dummies who like playing games, they don't know if they will pass. इसलिए वो शर्त लगा रहे हैं. Why does Ann say the line below? Anyway, all we can do is wait. उसने ऐसा क्यों कहा? Because she believes that patience is a virtue. No. Because she knows that she will succeed in due time. उसे पता था कि वो पास हो जाएगी. So stop worrying about something that is not in her control. उसने ऐसा इसलिए कहा कि जो चीज आपके control में नहीं है, उसके बारे में चिंता करना छोड़ दो. ये बहुत ही असान comprehension था. 6th part को देखते हैं. I am very happy to say that Wanda Petronski is the winner of the girls medal. Unfortunately, Wanda has been absent from school for some days and is not here to receive the applause that is due to her. The 100 races से ये लिया गया है. वहाँ पर ma'am जो है competition के winner को announce कर रही है. उन्होंने कहा कि मैं बहुत खुश हों कि Wanda Petronski जो है, वो girls medal के winner है. लेकिन तुर्भागयवश. Unfortunately, वो कुछ दिनों से school नहीं आ रही है. तो इसलिए ये applause लेने के लिए वो यहाँ पर नहीं है. Let us hope she will be back tomorrow. Now class, you may file around the room quietly. यह file word यहाँ पर थोड़ा अलग है. इसलिए इसका question भी दिया गया है. अगर आप एसे शाउट.com पर जाकर देखेंगे The 100 races question bank तो वहाँ पर भी आपको इससे related question मिल जाएगा जो CBAC ने अपने पिछले question bank में डाला था. यहाँ पर फाइल का मतलब है कि सभी लोग एक लाइन में खड़े हो जाएं. Now class, you may file around the room quietly and look at her exquisite drawings. कि सभी लोग कमरे में शांती बनाए रखें और चुप-चाप से एक लाइन में लगकर The children burst into applause and even the boys were glad to have a chance to stamp on the floor. सभी लोग तालियां पजाने लगे खुश होकर और boys भी जमीन पर अपने पैर पटखने लगे. Put their fingers in their mouth and whistle though they were not interested in dresses. Boys को हाला कि girls की dresses में कोई इंटरस नहीं था लेकिन फिर भी वो सीटियां बजा रहे थे. Look Peg whispered Meddy, there is that blue one she told us about. Isn't it beautiful? Meddy बहुत ही excited है. वो केगे कि Peggy देखो वो blue dress जो उसने हमें जिसके बारे में बताया था. सुन्दर है न? Yes, said Peggy. Peggy ने कहा and here is that green one और वो green भी यहां पर है. Boy and I thought I could draw और मैं यह सोसती थी कि मैं draw कर सकती हूं. यहां पर Meddy जो है बड़ी excited हो रही है लेकिन Peggy कुछ discourage होगी ऐसा लग रहे है. 36th question. Which of these is true about Wanda's teacher in the given extract? Teacher की क्या qualities आपको पता लग रहे हैं? She is flustered by the boy's reaction to the announcement? No. She is angry with Wanda? No. She is surprised to note that Peggy is not the winner. She is supportive of Wanda's talent in drawing. वो उसके talent को support कर रही है. 37th question. Which sentence uses file in the same way as the extract does? They arrange the documents in the file neatly. यह नही है मैं आपको बताया आपको. The police will file charge against all suspects? No. I file my nails regularly so they retain in a good shape. In some में file के अलग अलग मिनिंग आए है. The travelers file through to the ticketing counter first. Travelers को पहले ticketing counter पे line लगा कर जाना था. तो D. इसका सही जवाब है. 38th question. Why did the boys start cheering? लड़कों ने cheer करना क्यों शुरू किया? To appreciate Wanda's work. To bring positivity into the classroom. To show Peggy that they support Wanda. To have some noisy fun in a free manner. Wanda के work से उन्हें कोई मतलब नहीं था. वो केवल एक noisy fun चाहते थे in a free manner. तो D. सही जवाब है. Question 39th. Why and I thought I could draw. In the above line Peggy wants to imply that. वो इसका क्या मतलब है? कि और मैं सोस्ती थी कि मैं drawing कर सकती हूँ. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है Wanda can draw better than her. She herself is not good at drawing. Wanda is not really a talented artist. ये तो बिल्कुल नहीं है. She could also have drawn what Wanda drew. C. औ. नहीं है. Herself is not good at drawing. या Wanda can draw better than her. तो उसने Wanda की drawings को देखने की बाद ये कहा है. कि और मैं सोचती थी कि मैं draw कर सकती हूँ. तो उसका यहाँ पर in-directly कहने का मतलब है कि Wanda can draw better than her. 40th question. How are Maddy's and Peggy's reactions to Wanda's drawings different? हाँ. तो इसको हम eliminate करते वे ज़ते हैं. Maddy is shocked. shop नहीं है Maddy. Maddy is amazed वो है. inspired. उसके कोई inspiration मिल रही है. ऐसा हमें पैसे से नहीं पता लग रहा. Maddy is supportive. वो उसको support भी नहीं करें. वो खाली देखकर खुश हो रही है. बहुत जादा वो हैरान है. तो Maddy is amazed and Peggy is surprised. और Peggy is surprised है कि अरे वो इतनी अच्छी drawing कर लेती थी कि मतलब मेरी तो उसके आगे कुछ भी नहीं है. जिसका सही जवाब होगा आपका B. ये आपकी poetry की lines आ गही है. वो बड़े बड़े कदमों से चल रहा है. केज के अंदर ही कुछ स्टेप उसके वेलवेट जो मखवली पैर होते हैं. इन इस वाइट रेज चुप चप से, शान्द गुसे में. वो कह रहे हैं, उसको तो कहीना नहीं, शाडव में छुपा हुआ होना चाहिए था. लॉंग ग्रासिस में से स्लाइड करना चाहिए था, नियर वाटर होल वेर प्लंप डियर पास. और अपना शिकार पकड सके. विच आप इस एक्टिविटीज इस मेंशने इन एक्स्ट्राइट अस सम्थिंग ताइगर शुप रहे हैं, उनके हिसाब से जंगल में टाइगर को क्या करना चाहिए था. रोर एड विजिटर, प्लेट पीपल, वेट वार इस प्रेड, रिंक लीट वाटर, वेट फार इस प्रेड, क्योंकि जब वो ग्रासिज में छुप राया है, तो वो क्या कर रहा है, अपने प्रेड के लिए, अपने शिकार के लिए इंतिजार कर रहा है. 42nd question, why does the poet describe the cage as having few steps, cage में जब वो चल रहा है, तो poet उसको few steps क्यों कह रहे है, to draw attention to the stairs in the cages, उसमें जो सीडिया है, उसके प्रती ध्यान अकर्शित करने के लिए, no, to show admiration for the size of the cage, admiration नहीं दिखा रहे, to convey the importance of protecting tigers, to highlight the restriction on the tiger's freedom, Tiger की जो freedom है, वो curtail हो गई है, उसे एक छोटे से पिंजरे में डाल दिया गया है, उस चीज को highlight करने के लिए ये बात कही गई है, 43rd question, the contrast indicated in the given extract is between, इस पयाम में किन दो चीजों का contrast दिखाया गया है, the tiger's reality and the tiger's ideal situation, यह हमारा सही है, the luxury of zoo and simplicity of jungle, यह नहीं है, the tiger's actual feeling and how the tiger should feel, with the silence of the tiger in a zoo and his dominance in the jungle, तो tiger की जो reality है और जो इसकी ideal situation है, उसकी contrast को इस poem में depict किया गया है, select the option that describes the tiger in the lines below, lurking in shadow, sliding through long grass, sly का मतलब होता है जो छुप कर किसी पर वार करता है या कोई यूजना बनाता है, तो sly होगा, scared वो डरा हुआ नहीं है, वो तो attack करने जा रहा है, dominant भी नहीं है, क्योंकि अब भी वो छुपा हुआ है, तो वो dominant कैसे है, light-footed, पैर दबा के चलते हैं न, किसी पर attack करने के लिए, तो light-footed भी है, इस eye-catching, eye-catching नहीं है क्योंकि वो छुपा हुआ है, तो one और four इसका जवाब होना चाहिए, यानि कि A, which of these has the same rhyme scheme as the stanzas in the extract, तो इसके लिए हमें देखना पड़ेगा, इसकी rhyme scheme क्या है, his talks, हमारी poem की rhyming scheme को समझ लीजे पहले, his talks in his vivid stripes, A, the few steps of his cage, B, on parts of velvet quiet, ये इन में से किसी के साथ नहीं जा रहा है, तो C, in his quiet rage, cage rage, यानि कि ये B, तो हमारी rhyming scheme हो गई, A, B, C, B, A, B, C, B, तो उसी के साथ हमें इसको मैच करना पड़ेगा, tell me not in mournful numbers, life is but an empty dream, for the soul is dead that slumbers, and things are not what they seem is, तो A, B, A, B, है ये नहीं चल रही, hold fast to dreams, for if dreams dry, life is a broken winged bird that cannot fly, ये वारा सही लग रहा है, A, B, C, B, I cannot go to school today, said little Peggy and Mac K, I have the measles and the mumps, a gash, a rash and purple bumps, ये भी नहीं है, we listened and looked sideways up, fear at my heart, as at a cup, A, A, my life blood, तो आगे पढ़नी की ज़रत नहीं है, तो इसका मतलब हमारा जो B थी ये सही जारी थी, next आपका दथीफ स्टोडी से है, I was still a thief when I met Anil, and though only 15, I was an experienced and fairly successful hand, Anil was watching a wrestling match when I approached him, he was about 25, a tall, lean fellow, and he looked easy-going, kind and simple enough for my purpose, मेरे purpose के लिए उसने का वह बहुत ही easy-going, kind or simple था, यानि कि मैं अपने target उसको बना सकता था, I had not had much luck of late and thought I might be able to get into the young man's confidence, कि शायद मैं उसका विश्वास जीत सकू, You look a bit of a wrestler yourself, I said, a little flattery helps in making friends, उसने उसको ऐसे ही चापलूसी करने के लिए बोला, कि तुम wrestler जैसे ही दिखते हो खुद भी, So do you, he replied, उसने कहा, which put me off for a moment, because at that time I was rather thin, उसने भी मुझे खा कि तुम भी ऐसे ही दिखते हो, लेकिन मुझे फोड़ा था अजीब सा लगा, कि हाँ मैं कभी-कभी wrestling करता हूं, What's your name? Hari Singh, I lied, I took off new name every month, हाट महीने में एक नया नाम ले लेता था, मैंने जूट बोल दिया कि मेरा नाम हरी सिंह है, that kept me ahead of the police and my former employers, मैं अपने नाम क्यों बदलता था, ता कि मैं पुलिस से और अपने पहले वाले, जिनको मैंने उपना शिकार बनाया था, उनसे बच सको, 46th question कर रहे है, I might be able to get into the young man's confidence, based on the line number, we can say that Hari wanted to reduce Anil's confidence to dupe him, reduce नहीं करना चाता था, he impress Anil with his confidence, अपनी confidence से उसको impress करना चाता था, नहीं, gain Anil's trust to exploit him, trust Anil with protect him, तो वो उसका विश्वास जीतना चाता था, he wanted to gain Anil's trust, so that he could exploit him later on, 47th question, which of these sentences shows the correct usage of the word modestly as used in the extract, the profits of our company have grown modestly over the last year, हमारे profit थोडे से बढ़ गई है, Ryan always modestly shrugs off the compliments from people, लोग उसको जो compliment देते हैं, वो उन्हें बड़ी ही सहजता से shrug off कर देता है, मतलब बहुत ज़्यादा उस पर react नहीं करता वो, we are looking to buy a modestly furnished apartment, हम एक ठीक ठाक सा apartment खरीदने की सोच रहे हैं, it is not advisable to dress modestly during winters, winters में modestly dress मत हो, अच्छे से कपड़ा पहनो खूब सारा क्योंकि सर्दी है, तो यहाँ पर इसी sense में जो B वाला है हमारा, इस sense में passage में use किया गया था, कि कोई जब आपको कोई बात कह रहा है, तो आप उसका oppose नहीं कर रहे हैं, आप उस बात को चुप चाप से, ऐसे ही let go कर रहे हैं, 48th question, Extract में से narrator के बारे में कौन सी बात नहीं बता लग रही है, narrator यहाँ पर कौन है, हरी सिंग, He was a lean fellow, वो पतला दूबला था, He was fond of wrestling, ऐसा तो नहीं बता लाथा कि उसको wrestling का शौट था, He was good at making friends, He had ways to avoid being arrested, तो उसको friends बनाने आते थे, लोगों को बेपूप बना सकता था, और उसके पास तरीके भी थे, arrest होने से बचने के लिए, तो B से हमें यह, B वाला हमें नहीं पता लग रहा है कि He was fond of wrestling, 49th question, Hari had dash before encountering Anil, Anil से मिलने से पहले Hari क्या था, He had just been released from jail, He tried to pull off a big robbery, He had a successful career as a thief, He had been unsuccessful for some time, वो यह कह रहा था ना कि काफी दिनों से मेरा लख अच्छा नहीं चाल रहा था, तो He had been unsuccessful for some time before encountering Anil, पचासमें question पे पहुँच गये हैं, उसके बाद 10 और बचे हैं, He was about 25, a tall, lean fellow, and he looked easygoing, kind and simple enough for my purpose, the reason that the narrator says the above line is because he felt that, उसने लाइन क्यों कही, He felt that it would be easy for him to manipulate Anil, Anil को manipulate करना असान रहेगा, He could learn a lot about wrestling from Anil, No, Anil could help him avoid being caught by the police, Anil पुलिस चे बचने में उसकी मदद करेगा, No, it would be easy for him to convince Anil to cook for him, Anil को convince करके वो उसके लिए खाना बनाएगा, नहीं, सिर्खाना बनाना तो एक बहाना था, He felt that it would be easy for him to manipulate Anil, उसको manipulate करना, अपनी बातों में बहकाना, ताकि दीरे दीरे वो उसको पर विश्वास कर ले, चलिए, अब यह आपके दस random questions है, आपके literature से इनको करते हैं फटा फट से, क्या अभी तक का आपको समझ आ रहा है, आई हो पा रहा होगा, 51, According to the poem, Fire and Ice, Some people say that the world will end in ice, Because humans are, इस poem में हमें बताया गया है, कि दुनिया या तो fire से तबाह हो जाएगी, या आइस से, आइस से तबाह होने की क्या वजाए उन्होंने बताई है, Greedy for wealth and power, ये तो fire के लिए बताई थी, Becoming spiteful towards each other, Passive towards the problem of climate change के, आबर कोई बात नहीं थी, Becoming increasingly unconcerned about security, Security का ध्यान नहीं दे रहा हैं, Unconcerned हैं, तो ये भी नहीं है, जिसका आपका सही जवाब है, Becoming spiteful towards each other, एक दूसरे के प्रती बहुत जादा द्वेश लोगों में है, Question 52, In the line given below from black aeroplane, When the writer refers to the clouds as black mountains, What is he referring to? बादलों को जब वो उसने black mountain का है, They look like black mountains standing in front of me across the sky, तो उसका क्या मतलब था? His hopelessness due to imminent death, उसको सामने जो बिलकुल ऐसे लग रहा था कि Unavival death जो आगई है, उसने मुसकी जो निराशा थी, उसकी वज़े से नहीं, जब हम किसी चीज़ को बहुत बड़ा ऐसे कहते हैं, तो मुसीबत का पहाड जैसे, तो इसलिए इसका जवाब होगा, His fear of their enormous size, वो इतने बड़े थे, तो वो अपने डर को वहाँ पर दर्शा रहा है, उन्हें mountain कहकर, 53rd question, इससे भी नहीं बता लग रहा, जब पहले दिन वो installation ceremony पर एक दूसरे के लिरिक्स को नहीं जानते थे, यहाँ पर पता लग रहा है, जो पहले वाले system था, वो खतम हो चुका है, अब आथेट का, और अब एक नया system आ गया है, एक वालिटी का, तो सी से आपको पता लग रहा है, 54th, How does the young seagal's attitude towards flying change in the story, the first flight? Flying को लेकर, जो वो इतना डरा हुआ था, घवराया हुआ था, तो उसका attitude कैसे change होता है, He questions it in the next sentence, question करता है, नहीं, He enjoys it, no, He is uncertain about it, हाँ, वो uncertain है, क्योंकि उसे यह डर था, कि मैं जैसी कूदूंगा तो मैं नीचे, उसमें C में गिर जाओंगा, उड़ नहीं पाओंगा, He is curious about it, वो उसके बारे में curious है, बहुँ जादा, जाननी कोई चुक है, no, So C हमें ठीक लग रहा है, He is uncertain about it, and then finds it thrilling, हाँ, वो uncertain था, लेकिन जब chances, situation ऐसी बनती है, कि यह उसे उड़ना पड़ता है, तो वो उसको बहुत enjoy करता है, उसको बहुत ज़्यादा thrilling लगता है, Choose the option that correctly identifies what the narrator is feeling in the line given below, As he stands rigid, trembling, staring down, जब वो एकदम इसे rigid खड़ा है, कहां परा है, और नीचे की तरफ देख रहा है, तो इसमें आपको क्या पता लग रहा है, गिल्ट उसको किसी बात का नहीं है, शॉक है, जब उसके उपर एकदम से, क्रो के उड़ने से बर्फ गिरती है, तो वो थोड़ा सा हैरान हो जाता है, तो उसको शॉक जैसा लगता है, शेम नहीं है, जब क्रो ने उसके पर बर्फ किराई, तो उसके बाद उसका रवया चेंज हो गया, जो कुछ सोचकर वो परिशान हो रहा था, तो उसने कहा कि मेरा बाकी का दिन इसने बचा दिया, जो मैं आधा बर्बाद कर चुका था, तो इसमें उसकी फीलिंग कैसी है, disappointed है वो, नहीं, contented है, ambitious है, regretful है, वो contented है, वो इस ताइम satisfy हो चुका है, कि जो होता है अच्छे के लिए होता है, या जो हुआ हुआ अच्छे के लिए हुआ, question 57, in the story Footprints Without Feet, Mrs. Hall agreed to provide accommodation to Griffin, because he had, किस वजे से उन्होंने accommodation उसको दी थी, he had made sub payment to her in advance, 58, it was a temptation to keep Tricky on as a permanent guest, डॉक्टर नहीं कहा कि, क्योंकि उन्हें इतने सारी feast वहाँ पर मिल रही थी, कभी वाइन मिल रही थी और बहुत अच्छी अच्छी चीज़े, तो उन्हें बड़ा अच्छा लग रहा था कि Tricky को हम यहाँ पर आप उन्हें इतना अच्छा लग रहा था, तो उन्होंने अपनी इस Temptation को पूरा क्यों नहीं किया, Tricky को उन्हें वापिस क्यों भेजा, वाइद Mr. Harriet not give in to the Temptation, he could not afford to take care of Tricky, he felt Tricky would be unhappy at the surgery, he knew Mrs. Pumphrey was miserable without Tricky, he continued feasting on items Mrs. Pumphrey sent for Tricky, वो जानते थे कि Mrs. Pumphrey का बुरा हाल है Tricky के भी न, इसलिए उन्होंने बाद में उसको वापसी भेज दिया, so option C is the right answer, 59th question, select the option that completes the given sentences correctly, the boys he followed Griffin in footprints without feet, dash and dash, दो ब्लांस दिये हैं यहाँ पर, the boys who followed Griffin in footprints without feet, dash and dash, they had found Griffin's laboratory, they were curious about the footprints, यह हमारी फिर्फिन ब्लांक में आएगा, second में, and they had almost discovered Griffin's secret, तो हमारा यह हो गया, two and four, last question पर हमा गये हैं, Maids rushed in and out, bringing his day bed, his night bed, favorite cushions, toys and rubber rings, breakfast bowl, lunch bowl, supper bowl, Mr. Harriet gives the above description in the story, to show how, किस लिए इतना सारा description दे रहे हैं वो, वो यह बताना चाहरे है, how spoiled and pampered tricky was, Mrs. Pumfrey के privileges या उसके richness को नहीं बता रहे हैं, वो यह बता रहे थे कि tricky को कितना जादा इन्होंने, इतने शानु शौकत दी हुई थी, जिसकी वज़े से उसकी health खराब हो गई थी, तो यह हमने यहाँ पर अपना पूरा का पूरा कर लिया है, और I hope कि आप सभी लोग इसमें, 40 out of 40 marks लेकर आएंगे, चलिए, best of luck to all of you for 11 December, आंसर की भी यहाँ पर नीचे ही दी गई है, आप लोग इसको देख सकते हैं, तो मिलते हैं आगली वीडियो में, तब तक के लिए, गुद बाई, अगली वीडियो में तब तक के लिए,